अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to the lecture box. मैं हूं Gulzar Munawwar। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे S D D, C D D, E D D के ऊपर। ये है क्या, A M L C F T का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसको नॉर्मली KYC कहा जाता है बैंक्स के अंदर, डिफरेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के अंदर, जिसको compliance division of the bank देख रहा होता है और उसको मॉनिटर कर रहा होता है कंटिन्यूसली। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है फॉर the persons जो कि bank में interview देने जा रहे हैं या बैंकर हैं, फॉर the general public भी बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो स्टार्ट करते हैं आज की video. Starting with a quick review of K Y C. K Y C क्या है जनाब अली? तो KYC बुनियादी तौर पे कस्टमर की एलिजिबिलिटी को चेक करने का नाम है कि क्या वो bank के साथ रिलेशनशिप को कायम कर सकता है या नहीं कर सकता। ठीक है जनाब अली, लेट से एक बंदा एंटर होता है bank के अंदर, 18 प्लस है लेकिन उसके पास CNIC नहीं है, तो आप क्या उसको bank में अकाउंट ओपन करके दोगे? क्या bank उससे रिलेशनशिप करेगा? लीगल नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि उसकी आइडेंटिफिकेशन अभी इस वक्त कंफर्म नहीं है कि आया वो पाकिस्तानी है, आया वो इंडियन है कि नहीं है। आपको कंफर्म नहीं है कि क्या वो आपकी कंट्री का पर्सन है कि नहीं है। ठीक है, लेट से उसके पास CNIC मौजूद है। अब आप क्या करते हो, उसकी वेरिफिकेशन करते हो। वेरिफिकेशन के लिए पाकिस्तान में नादरा का सिस्टम लगा हुआ है, तो bank वहाँ से उसको वेरीफाई करते हैं। लेट से एक बंदे का CNIC बना हुआ है, ठीक है, आप CNIC के साथ कस्टमर के साथ आप मिले हो, लेकिन जब आपने उसकी वेरिफिकेशन की तो डेटा नादरा में मौजूद नहीं था, तो it means कि उसकी आइडेंटिफिकेशन कंफर्म नहीं है, तो आप वहीं रुक जाओगे, आप उससे रिलेशनशिप को कायम नहीं करोगे। तो KYC का बुनियादी पर्पज़ क्या है? आप कस्टमर को समझो, कस्टमर की नीड को समझो, कस्टमर की जो बुनियादी जो डेटा है कस्टमर का वो आपने लेना है KYC में। अब KYC के डिफरेंट स्टेप्स हैं, स्टार्ट कहाँ से होती है और एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, वो कैसे होता है इसको हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन एक दफ़ा क्विकली थोड़ा सा रिव्यू लेते हैं ताकि इसका कॉन्सेप्ट को आप मज़ीद क्लियर कर सकें। डेफिनेशन मैंने आपको बता दी है। पर्पस यही होता है सिंपल कि भाई bank यूज़ ना हो सके किसी क्रिमिनल एलिमेंट के लिए, money laundering एक्टिविटी में यूज़ ना हो सके, बुनियादी पर्पस यही है। ठीक है जनाब अली, बाकी एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिए। हम आगे बढ़ते हैं जनाब, इसके डिफरेंट जो लेवल्स हैं उसको समझने की कोशिश करते हैं। स्टार्ट करते हैं SDD से। SDD को स्टैंडर्ड ड्यू diligence भी कहते हैं और सिंप्लीफाइड ड्यू diligence भी कहते हैं। स्टैंडर्ड ड्यू diligence या सिंप्लीफाइड ड्यू diligence में होता क्या है, लेट्स से मैं bank हूँ, ठीक है, मेरे पास एक कस्टमर इंटर होता है टू ओपन एन अकाउंट, तो मैं क्या करूँगा सिंप्लीफाइड ड्यू diligence में उसकी CNIC check करूँगा ओरिजिनल, उसको देखूँगा, उसकी वेरिफिकेशन करूँगा कि भाई ये CNIC valid है कि नहीं है, ठीक है, उसको मैं नादरा के सिस्टम में चेक करूँगा। इसी तरह सैंक्शन लिस्ट होती है एक पूरी, जिसमें चेक किया जाता है कि ये पर्सन लीगल एक्टिविटीज़ के लिए एलिजिबल है कि नहीं है, जो कि FBR और डिफरेंट जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स की तरफ से लिस्ट आती है उसमें हम चेक करते हैं उस चीज़ को, ठीक है। उसके बाद क्या किया जाएगा, उससे पूछा जाएगा कि भाई why are you interested to have relationship with the bank, ठीक है। लाइक एक सैलरीड पर्सन है तो उसका उसके बाद रीज़न होता है मुझे सैलरी रिसीव करनी है। एक बिजनेस पर्सन है उसके पास रीज़न होता है भाई मुझे अपने बिजनेस ट्रांजेक्शन्स को जो है वो मैनेज करना है। तो SDD के अंदर सिंपली ये चीज़ें होती हैं, why you want to have a bank account, ठीक है, पर्पस क्या है अकाउंट खोलने का, C N I C की वैलिडिटी, सोर्स ऑफ फंड की वैलिडिटी, जो जहाँ बिजनेस कर रहा है उस प्लेस की जो फिजिबिलिटी, ये सब चीज़ें आपकी आती है सिंप्लीफाइड ड्यू diligence के अंदर। ये फर्स्ट स्टेप होता है जब कस्टमर इंटर होता है bank में, रिलेशनशिप बना रहा होता है, ठीक है। अब SDD के बाद सेकंड स्टेप है, that is CDD। अच्छा, सेकंड स्टेप पे हर कस्टमर नहीं जाता। देखें, जैसे पाकिस्तान के अंदर स्टेट bank ने एक अकाउंट खुलवाया हुआ है, आसान अकाउंट, उसके अंदर सोर्स ऑफ फंड की रिक्वायरमेंट नहीं है। उसमें रिक्वायरमेंट यही है कि आपकी जो नादरा का जो CNIC है वो ओके होना चाहिए, यानी कि उसकी जो जेन्युइननेस है वो सही होनी चाहिए, वो सैंक्शन लिस्ट में बंदा ना हो, उसका अकाउंट खुल सकता है। तो ये कैटेगरी आती है लो रिस्क कस्टमर में, ठीक है। जो लो रिस्क कस्टमर की KYC वो यहाँ तक होती है, जो अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, जिसको हम SDD कहते हैं, ठीक है। सिंप्लीफाइड ड्यू diligence होती है in the case of low risk customer. Low risk customer कौन होता है? जिसके पास CNIC ही अवेलेबल हो, कोई सोर्स ऑफ फंड ना हो, जैसे आसान अकाउंट हो गया, इजी पैसा अकाउंट आप देखते हो, जैज़ कैश देखते हो, ये सब क्या है, स्टैंडर्ड ड्यू diligence की मिसालें हैं पाकिस्तान के अंदर, ठीक है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ सिंप्लीफाइड ड्यू diligence की रिक्वायरमेंट है। अब CDD क्या है, इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। CDD means the customer due diligence. Customer due diligence थोड़ा सा इन डेप्थ होता है from the simplified due diligence. किस तरह, लेट सपोज मैंने अकाउंट खोला, मैं सैलरीड पर्सन हूँ, मेरी सैलरी लेट सपोज फिफ्टी थाउजेंड है। अब मेरे अकाउंट में एकदम से छः लाख की ट्रांजैक्शन हो गई, तो अब जो bank का compliance डिवीजन है या bank का ऑफिसर है वो इस चीज़ को चेक करेगा कि एक बंदे की सैलरी पचास है, छः लाख को, कोई गिफ्ट कर रहा है, कहाँ से पैसे आए, ठीक है। इस चीज़ को एनालाइज किया जाता है इन द CDD, और फिर कस्टमर को कांटेक्ट किया जाता है, जनाब आपके अकाउंट में ये पैसे आए, तो फिर वो बताता है कि भाई मैंने बाइक बेची है या घर का कोई प्रॉपर्टी कुछ सेल किया है। तो ये सब चीज़ें CDD के अंदर होनी होती है, यानी कि CDD के अंदर आपकी ट्रांजैक्शंस को मॉनिटर करते हुए आपके साथ बिजनेस रिलेशनशिप रखा जा रहा होता है और इस चीज़ को चेक किया जा रहा होता है अगेन एंड अगेन कि आपकी जो ट्रांजैक्शनल एक्टिविटीज़ है वो इलीगल तो नहीं हो रही, ठीक है। यानी कि CDD का, का स्टार्ट होता है after having a relationship with customer. Monthly basis पे, ईयरली बेसिस पे, हाफ ईयरली बेसिस पे CDD कंडक्ट हो रही होती है। तो it's also a part of KYC, the second level of KYC। ये CDD होती है उन लोगों की जिनके पास सोर्स ऑफ फंड मौजूद हो, like salaried person, like business person, like landlords, ठीक है जनाब। तो CDD आप कह सकते हो KYC के बाद का नेक्स्ट लेवल है, सेकेंड लेवल, जिसमें हम इन डेप्थ जाके जो है वो चीज़ों को चेक कर रहे होते हैं, ठीक है। Time to time identify identity verification कर रहे होते हैं, या इसके अलावा जो फाइनेंशियल आप ट्रांजेक्शन्स कर रहे हैं उसकी असेसमेंट्स वगैरह हो रही होती है, उसको चेक किया जाता है कि कस्टमर की प्रोफाइल के साथ मैच कर रही है कि नहीं कर रही, ठीक है जनाब। आगे बढ़ते हैं, the third level, the last level of the KYC।
थर्ड लेवल में होती है जनाब अली EDD, जिसको कहते हैं enhance due diligence. Enhance due diligence होती है more in depth, more in detail due diligence, जहाँ पर हम इस चीज़ को इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश करते हैं कि कस्टमर के पास इतना सारा पैसा आ रहा है तो इतना सारा पैसा कैसे आ रहा है। यानी कि ये नॉर्मली हाई रिस्क कस्टमर्स के अकाउंट्स होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानीज हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक बंदा है जो प्रॉपर्टी का काम करता है, एक बंदा है जो गोल्ड स्मिथ है, सोने चांदी का काम करता है, ठीक है जनाब अली। इस तरह के जो कस्टमर्स जिनके अकाउंट में करोड़ों की लेन देन हो रही है, तो bank क्या करता है, bank उन कस्टमर्स के अकाउंट को थोड़ा इन डेप्थ देखने की कोशिश करता है, थोड़ा इन डिटेल उसको मॉनिटर करता है और उनकी मॉनिटरिंग यानी उनकी CDD डबल हो जाती है। जब भी हमने इससे पहले किया ना, तो वही चीज़ EDD के अंदर उसको बार बार चेक किया जाता है। इसके अंदर पॉलिटिकल पर्सनस भी आते हैं, ठीक है, पॉलिटिकल पर्सनस के रिश्तेदार भी आ जाते हैं। तो ये वो अकाउंट्स होते हैं जिनको bank वाले बार बार चेक कर रहे होते हैं। जैसे CDD के अंदर हम छः महीने बाद या एक साल बाद चेक करते हैं, तो आप यूँ समझ लें EDD के अंदर हम इसको हफ्ते वार चेक कर रहे होते हैं कि क्या ट्रांजैक्शन मैच कर रही है कस्टमर के प्रोफाइल से या नहीं, नहीं कर रही है तो क्यों नहीं कर रही है। यानी आप यूँ कह सकते हो कि गहरी नज़र रखी जाती है EDD के केस के अंदर। तो अगर हम इसको इन तीनों कॉन्सेप्ट्स को थोड़ा सा समराइज़ करें, हम ये कह सकते हैं कि SDD क्या है। SDD बिल्कुल इनिशियल स्टेप है कस्टमर से रिलेशनशिप को बिल्ड करने का, और CDD क्या है, ऑन गोइंग ड्यू diligence है with the passage of time. दो साल बाद, एक साल बाद, छः महीने बाद आप उसकी प्रोफाइल को एक दफ़ा दोबारा चेक कर रहे हो कि क्या उसकी ट्रांजेक्शन वही हो रही है जो उसके सोर्स ऑफ फंड के अंदर लिखी हुई है, यानी सैलरी है तो उसके अकॉर्डिंग उसकी ट्रांजेक्शन होनी चाहिए। EDD क्या है, EDD का मतलब है बहुत thorough process of checking the customer account, ठीक है। So level of due diligence, हम इन इस सारे डिस्कशन में हमने ये देखा कि level of due diligence increase होती है कस्टमर के साथ जो रिस्क एसोसिएट करता है। यानी कि छोटा कस्टमर, एक मोची आया है, ठीक है, अकाउंट खोल लें, उसके बाद सिर्फ CNIC है तो उसकी ड्यू diligence कम हो जाएगी। एक सैलरीड आया उसकी उससे ज़्यादा हो जाएगी। एक गोल्ड स्मिथ आता है या एक बड़ा बिजनेस पर्सन आता है तो उसकी EDD होती है, यानी कि उसकी ड्यू diligence और ज़्यादा बढ़ जाती है। सो I hope कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा, simplified due diligence and customer due diligence and enhance due diligence. I hope कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। एट the end में ये कहूँगा कि हमारी बड़ी मेहनत होती है इन वीडियोस को बनाने में। LECTURE BOX को सब्सक्राइब लाजमी करें। अगर वीडियो आपको लगती है कि इसमें कोई मायने खेज़ गुफ्तगू हुई है, कोई नॉलेज में इजाफा हुआ है, तो अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर इसको शेयर करें। मिलते हैं किसी अच्छी वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।